नमस्कार दुफतो मैं संदीव स्वागत आप सभी का आज किस नहीं एंट फिस वीडियो में दुफतो चलिए आप लोग ज्यदा फिर ज्यदा लोग क्लाफ पे जाएंगे क्योंकि आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीए हिंदी मार्डल कोश्चन के बारे में यान कि दो बार एक्जाम होंगे तो यह वीडियो उन सभी छात्रों के लिए इस वीडियो से आपके पांफ वेचा नमबर क्लियर हो जाएंगे यानि कि इस वीडियो से एक दो कुष्टन तो अंडर प्रसंट आएंगे आएंगे आप लोग देख लीजिए चाहिए हलाकि यह भी हो सकता है कि कुछ इन्वर्सीटियों में जो पैटरन है वो एक्जाम का चेंज हो सकता है जैसे कि बहुत सा इन्वर्सीटियों में ऑब्जेक्टिव कोश्चन भी पूछ पूछे जाएंगे तो हाला कि मैंने जो अब्जेक्टिव के लिए जहां पर एक ब्जेक्टिव कोश्चन यानि मल्टिपल कोश्चन पूछे जाएंगे उसके बहुत सारी बीडियो बना दी आप चैनल पर देख सकते हैं आज इस वीडियों जितने भी कोश्चन होने वाले उसमें कोश्चन लिखे होंगे और उत्तर प्रिस्टिका में आप लोगों को एक्जाम का एंसर लिखना हो गया नहीं रिटन में चले बढ़ते वीडियो में पहला कोश्चन जो इंकिल्यूडड है इस वीडियो में वह आतिला घुतिर से सम्मंदित सारे कोश्चन मैंने उत्तर होगा वह आप लोगों को हेडिंग डालके अपने उत्तर प्रिस्टिका में एक्जाम में लिखना है अगर एक विश्चन आया तो तो जो ग्रेर सन है इन्होंने आउधी या पूर्वी हिंदी को जो अब अप भ्रंस से उत्पन माना है उसका इत्तर उत्तर यह हो जा प्रवकोलाण में उठीगा इन्होंने सहनें यों मगदी के बीच के अद्ध मंगदी से माना है इसन है यहां पर देखेंगे का पाइखेंगे आ या पर दैखेंगे 1000 इसमी के आश्पास हुई है यद्दभ इस्तित को लेकर विद्वानों में मतभेद हैं कुछ विद्ध्यान इसे नवी सताब्दी में तो कुछ गेर्विस सताब्दी में उत्पन मानते हैं यानि कि अवधी के उत्पत्य के बहुत सारे मतभेत है अलग-अलग कपी और अलग-अलग लेखों के एक वर्डिंग कुछ कभी इनका नवी सताब्दी मानते हैं कुछ गेरविस सताब्दी मानते हैं कुछ बारविस सताब्दी मानते हैं तो सभी के मतभेत अलग-अलग हैं ल पूरा लास्ट तक देखेंगे तो गारंटे के साथ कह सकता हूं कि आपको काफी मदद मेरेगी आने वाले एक्जाम में आप लोगों को खिक है तो अवधी की जो विकास की आत्रा वह तीन चेड़ों में भाजित है जो निम्नुवत है पहली जो है वह आधिकाल जो की के विकास को तीन चेड़ों में विवाजित किया है आधिकाल मदिकाल आधनिकाल तीनों के सामने आप लोगों को उसकी तिति लिख देनी कब से कौन थी ठीक है यह लिख देना है समझ में आ गया ओके नेश कोशन है कि आधिकालीन अवधी की प्रमुक रशनाओं के नाम तो वहां पर नंबर एक करके या पिर कॉमा करके जैसे आप लोगों को स्टेबल या बेटर लगे वैसे करिएगा कोई जो नहीं कि कॉमा करके लिखे आप नंबर वाइज भी लिख सकते हैं तो जो प्रमुक प्रस्दाय है उनकी जो नाम है वो है हेम चंद्रकरती दूसरी है देशी नाम माला और तीसरी है दामो ठीक है दामो दरपंडित करत और अगली है उक्ति ब्यक्त प्रकरण निस्ट है रोडा कापी और उसके नोडा करत ठीक है नोडा का भी करत है अगली है र तिरी सोवर ठाकृ क्रत और अगली है वण करत और इसके अगली है चंदर भरदाईền है और नेंस्ट है पिर्थवी राजरासव औरो म날स्ट है ठीक है बमर्लद दावद क्रत और इसके अगली है चंदयन तो यह निम्लिखित प्रमुख रशनाएं हैं ठीक है अधिकालीन अधिकी ठीक है बहुत इंपर्टन कोईश्चन ध्यान में रिखेगा आप लोग इसी में अगला कोईश्चन हम बढ़ेंगे आने कि पांचोन नमर कोईश्चन है लिखा कि अधि भासा का स्वरण किस काल को कहाता है तो यहाँ पर आप लोगको एंशर मिल जाएगा कि उत्तर है कि अधि भासा का स्वर्ड यूग ठीक है अवधी भासा का स्रोड़ यूग मद्दिकाल को कहा जाता है मद्दिकाल की प्रमुक्ष रश्णाएं और उनके रश्णाकार इस प्रकार है जैसा कोष्चन है वैसा एंसर है यह बहुत इंपॉर्टन कोष्चन है टॉप लेवल का है यह ज्यान में जरूर रखिएगा कि अवधी भासा का जो स्रोड़ काल यूग है वो किसे कहा जाता है तो जो अवधी भासा का स्रोड़ काल यूग है वो मद्दिकाल को कहा जाता है मद्दिकाल के प्रमुक्ष रश्णाएं आप सभी के सामने निम्नुवत हैं पहली मिल जाएगी ठीक है जो पहली रश्णाक पिज्टार है menjhan है menjhan की जो ठीक है रचना है वह है तेन नबर पर जाइफिन की क्रति में यह पर आपके सकते हैं पद्मवत अखरवत आखरी कलाम अगला कभी है उस्मान उस्मान की जो रचना है चित्रावली है अगला कभी या पिर लेखक है शेख नभी जिनकी क्रति ज्ञानदीप है ठीक है अगला कभी और लेखक है काशिम सा जिनकी रचना है हंस जावाहिर ठीक है तो यह सारे कभी हैं और इनकी यह सारी क्रतिया हैं जो आपके सामने निम्नुवत है आप सभी को यह कोईस्टन का राइट एंचर आई होप समझ भय आगया होगा अच्छे से ठीक है याद रखेगा यह 90 परसंट चांसे हैं इस कोईश्चन के आने के तो यह धरूर ध्यान में रखेगा हम बढ़ेंगे निस कोईश्चन की और चलिए और भी इसमें थोड़े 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 और कभी भी है उनकी रचना है इनकी रचना है और नेश्ट कभी है तुलसिदा जिनकी जो क्रती है रामचे इत्मानिस यह सारे कोईश्चन आप सभी को साइद मालुम भी हो आप लोगों को थोड़ा रिवाइच कराना था थोड़ा ध्यान दिलाना था तो आप लोगों खुदी समझ में आ गया होगा तो यह रहे सारे को उससे सम्बंदित कोईश्चन है उससे रिलेटेड का कुईश्चन है बस थोड़ा गुमाः फिराके यहां पर आधुनिक तीक हैं आधुनिक आउधी कभिता की सुरुवाद की बात हो रही कभसे बानी जाती है तो इसका मिलेगा यानि उत्तर भी लिखा है कि आधुनिक आ अबिनिफ्ट हैं या फिर इस प्रकार हैं ऐसे लिख सकते हैं यहां पर कौमा द् गोंकि आप लोग करके लिखेंगे तो भीविज भड़ेंगे और आप लोगों को जो में बना आसानी होगी जल्दी से समझ में आएगा कि हाँ ये बंदा ये बच्चा वो नंबर वाइज लिखा है नेशको यानि कि इसी में जो कभी है उनका नाम है पंडित प्रताप नायर मिस्र पहले हैं दूसरे हैं पंडित सुकदेव मिस्र और तीसरे हैं बलबद्र प्रसाद देच ठीक है बलबद्र प्रसाद देचित और पीडिस ठीक है और इसी में अगला जो कभी है या फिर लेखक है वो है पंडित वंसिधर सुकल और फिर अगले कभी चंद्रभूसर त्रिवेदी अगले कभी रमई का का इसी में अगले हैं लच्छमी प्रसाद मिस्र अगले हैं पं यह इन कभियों की उपाद है इसके बगत सामने जो लिखा है ठीक है अगले हैं दया संकरती हाती चतुर बोजी सर्मा पारशनात मिस्त्र भ्रमर ब्रजेंद खरे आदे या इनकी रशना भी हो सकती है ठीक है तो यह सारे कोश्चन के यानि कि इस कोश्चन का एंसर आप लोगो नार जी शुकदेव जी वश्ची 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 धर्शकुल जी दया संकर जी ठीक है चत्र भुज जी और भी कभी आप लोग इनका नाम लिख सकते हैं बहुत ही आसान कोश्चन है सिंपल से लिख देंगे आपको पूरे को पूरे नमबर मिल जाएंगे इसी में अगल इसका रहोसा है तुकि कितने चेट्र में य्याणिकि कितने चेट्र के रूप में उन्होंने भीभाजन किया या यह फिर विवाजित किया है तो इसका जो answer हो जाएगा उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा उत्तर डाक्टर बाबु राम सक्षेना ने आउधी को तीन छेते रूपों में भाजित किया है जो की निम्नुमत या फिर निम्लिखित है पहला जो है पहला छेत्र है पस्चिमी आउधी दूसरा है केंद्रे लोगों को सिंपल लिख देना इन नोने तीन छेत्र में विवाजित किया आप एक लिख दीजेगा पस्चीं दूसरा केंद्री और तीसरी पूरबी बस सिंपल सा जाएगा ठीक है इसी में अगला कॉश्चिन है आठ नंबर लिखाई कि अवधी ठीक है ऑधी का छेत्र विस्त जो है उत्तर प्रदेश के किन किन जिलों में है तो आपको एंसर मिल जाएगा इसका अवधी का छेत्र विस्तार उत्तर प्रदेश के निम्नुवत या फिन निम्लिखित जिलों में उपलब्द है या फिर है या किया गया है ऐसा भी आप लिख सकते हैं पहला आ जाएगा लख नमबर तीन सीता पूर नमबर चार लख्ननो और नमबर पांच उन्नो नमबर छे आप लोग लिख देंगे राइबरेली फिर फते पूरकान पूर के पूर्भी किनारों को ठीक है के पूर्वी किनारों की पत्ली पट्टी इलहाबाद प्रतापगड सुल्तानपुर फैजाबाद अम्बेडकर नगर अकबरपूर तहसील ठीक है अकबरपूर तहसील गोंडा बल्रामपुर स्रावस्ती बहराइश मिर्दापूर इद्याद तो इसमें आपको सारे जिलो के नाम नहीं याद है फिराल आसान है याद तो हो ही जाएंगे आप उच्छे भी लिख देंगे तब भी नहीं भी याद है तो आप लोग इसमें से 55 जरू लिख दी जेगा इसमें करीब रीब 10-12 के नाम है लेकिन आप 6-7 लिख दीजेगा तब ही आपको लिकिन प्रदेशों में आंसिक रूप से बोली जाती है यानि कि आंसिक रूप मतलब यह हुआ कि अधिकतर ठीक है मतलब कि जैसे कि आपको उत्तर प्रदेश में तो नार्मली बोली जाती है ठीक है उत्तर प्रदेश में तो नार्मली बोली जाती है इसी तरह अन्य मजदूर वर्गों में अवधी प्रियुक्त होती है यानि कुछ अंस देखने को मिल रहें ठीक है आंसी क्रोप से छोटे में ठीक है तो यह इसका एंसर हो गया सिंपल सा बिहार के मुझब प्रजिले के मुसल्मानों तथा बंगाल और असम के कुछ मजदूरों में अवधी प ठीक है आवधी में संग्या के कितने रूप प्रियोग में लाया जाता है इस प्रकार इसमें संग्या के तीन रूप हस्ष दीर्ग और दीरगत्तर रूप प्रियोग ब्रियोग के लिए घोड़ा के गोड़ना तो इस प्रकार के संग्या के रूप हैं तो आप लोग ऐसे एक्जाम्पल देखे लिख सकते हैं ठीक है सिम्पल सा कोश्चन यह भी था और इसका एंसर भी से उसी में निश्च और की तो सेख निशार का जन्म कभ और कहां हुआ था तो सेख निशार जो है या फिर आप लोग कहे सकते हैं अप यह नहीं तो आप लोग थे ही कहेंगे ठीक है उत्तर है कि सेख निखार ने अपनी जन्पिति का उलेख कहीं भी नहीं किया है लेकिन उनके ग्रंथ यूसुप जुलेखा बहुत इंपार्टन कोश्चन है याद रखेगा कि सेख निखार की जो प्रमुक ग्रंथ है यूसुप जुलेखा यूसुप जुलेखा से रिलेटेड ठीक है यूसुप जुलेखा में इस बात का उलेख है कि 57 वर्ष की अवस्था में संबत 847 की पौश मुडिमा को उन्होंने अपने उक्त ग्रंथ की रसना की थी जिसमें कुल साथ दिन लगे थे उक्तुतत्थ से एस्पष्ट है कि उनका जन्मसन 1733 में हुआ था अपने जन्म अस्थान के बिशे में उन्होंने लिखा है क्या लिखा है कहा है कि सेख पुरुत गाओं सुहावा सेख निसार जन्मत हाँ पावा अन्होंने यह पंक्ति लिखी है जिसे यह साबित होता है कि ठीक हैं उनका जन्म कहां पर हुआ या फिर नियुक्त प्रकश से उनके जन्मसन स्थान की विवेश्णा या फिर विवेश्णा की जा सकती है तो उन्हेंनों यहीं लिखा आए कि 1733 में हुआ था अपने जर्मिस्थान के बिशे में उन्हें यह कहा था इस्थान के बारे में कि सेख पूर उत गाउं सुहावा सेख निसार जनमत हाँ पावा तो आप लोग इसका एंसर समझ पा रहेंगे इसका असपस्ट यह हुआ यानि की पूरी हिंदी में ठीक है सुध्ध हिंदी में तो यह आएगा कि उनका जन्म फैजाबाद जिले के शेख पूर गाउं में हुआ था ठीक है आप लोग उसमझ में आ गया होगा यह भी कोश्चन और उसका एंसर भी इसी में नेश्ट कोश्चन है कि सेख निसार का जो नाम था इसका एंसर आप लोग पढ़ेंगे तो लिखा है सेख निसार का वास्तविक नाम गुलाम असरफ है निसार उनका उपनाम था याद रखिएगा सेख निसार का वास्तविक नाम असरफ है और निसार इनका उपनाम था सेख पूर गाउं में जन्म होने की कारण इन्हों ने अपने उपनाम अपने उपनाम निसार के साथ सेख सब्द जोड़ दिया था ठीक है इसलिए इनका जो पूरा नाम हुआ वो सेख निसार हुआ यानि वास्तविक नाम ऐसे इनका पड़ा तो ध्यान में रिखे कि बहुत सिंपासा कोईश्चन आप लोग देंगे असानी से इसी में अगला कोश्चन है कि अंत्र ठीक है अंताह साच्छों के अधार पर सेख निसार की वन्स परामपरा पर प्रकाश डालिए तो इसका मतलब यह परामपरा प्रकाश डाले का मतलब यह नहींगा कि आप लोग बिस्तार से इसको डीटेल में लिखेंगे यह द्यान में रिखेगा तो उत्तरिष्का हो जाएगा कि फारस घृज के अध्यात्मिक कभी मॉलाणा जलालुदीन 2 का वंसद सेख निसार ठीक है को माना जाता है वश्तble大家 में सेख पूरनामग घाउँ बसाया था इसी गाओं में सेख निसार के पिता सेख गुलाम का जन्म सेख हबिबुल्ला के पुत्र में हुआ था सेख निसार के एक मात्र पुत्र लतीब किर्मत 22 वर्ष की आवस्था में हो गई थी बस यही परमपरा का मतलब इनके पिता जी कौन थे ठीक है पहले पिता जी ज़िए कि आप लोग कहा सकते हैं गया इसक के बारे तो इसे एंसर में आप लोगों समझ में आ गया होगा असानी से ठीक है इसीमें अगला कोश्चन है कि सेख निसार के कौन कौन ठीक है आप लोग देख पारंगे एरेज होगा अनिमिट गया तो यह को ले दिरन कहीं कोम तहुत कीज़ें यहां पर question का मतलब कुछ और हो सकता है guess क्या करें क्योंकि मीटा हुआ यहाँ पर सेख निसार के गुरू कौन थे हमने guess कर लिया सेख निसार के गुरू कौन थे श्पस्ट कीजिए तो answer इसका हो जाएगा सेख निसार के गुरू उनके पितामा ठीक है उनके पितामा सेख हबी बुल्ला थे यानि की जो सेख निसार के गुरू थे वो उनके पिता ही जी थे जिनका नाम हबीबुला था सेख निसार को मौलो ना मौलाना रोमी दोरा अश्थाप्स्ट मौलबिय संपरदाय में दिछित किया था निसार ने अपने गुरू के प्रति अपना भाव इस प्रकार ब्यक्ति किया तो एक पंक्ति है इसमें आप लोग पढ़िए और हम आपको सुना रहे हैं ठीक है आप पढ़ भी सकते हैं हम आपको बताएंगे तो ही लिखा है कि सब इहें गुरू कर गुरू सुहावा लोगों का एंसर मालूम हो गया था सिंपल था आप लोग सबच गये होंगे ठीक है इनके पिता ही जी इनके गुरू थे जो की जिनका नाम था अभी भुल्ला इसी में नेस्ट कोईश्चन है कि सेख निसार की रस्नाओं का नामों लेक करते हुए उनका साहित्तिक ठीक है वेसे स्टे बताईए तो उत्तर आप लोगों के मिल जाएगा कि सेख निसार ठीक है सेख निसार की महत्वपूड एवम चर्चित कत यूसुप जुलेखा है बह इन्होंने मेहर यानि की यूसुप जुलेखा जो ग्रंत है इसके अलावा इन्होंने मेहर निगार रस्मनोज दिवान मस्नवी स्रोधी नस्त्र और नसत्र नसत्र आदिका सरजन या फिर रसना किया यह सभी रसनाए प्रेमभाव से परिपूर्ण है इनका फ्रजन करकि कि अधं में कीया गया है ठीक सेक निविशार आसुक निवी याद रख़ेगा सेक निविशार आसुक अभी भी यह नियुक इम्पॉर्टेंट यहां पर यह संटेंश्प बनता है और आगे लिखा है कि उक्त रचनाओं से इनका साहितिक वैसिस्ट परिलचित होता है उनके ग्यान और भाव का ही परिडाम था कि यूसिप जुलेखा जैसे प्रेमाख्यान की रचना मात साथ दिन में कर दी गई है बहुत important question यहाँ पर आपके एक्जाम में ये भी आ सकता है कि जो सेख निसार की प्रसिद्ध रचना या ग्रंत यूसिप जुलेखा थी उसकी रचना कितनी दिनों में की गई थी तो आप लोग उसका answer यह लिखेंगे कि इनकी जो रचना है प्रेम जुलेखा जो कि प्रेमाख हम अगले दिन बात करेंगे यह आप लोग देख लिजे कि सेख निसार क्रत यूसिप जुलेखा किन-किन गंतों का प्रभाव परिलच्छित होता है इस question के बारे हम निस्टे बात करेंगे और हमने पूरे को पूरे 15 question और पूरे 15 answer यूसिप यानि कि यूसिम जो इनकी क्रत है सेख निसार जी की ठीक है उसके बारे मैंने पूरी जानकारी आपको दी सेख निसार से संबंदे जितने टॉप लेबल के question बंदे थे मैंने आपको बताएं I hope आप लोग समझे होंगे और मुझे उम्मीद है कि आप लोग इसको पढ़ेंगे और अग्जाम में आप लोग कहिए उस पर आपको वीडियो कैसी लगी नेस्ट कोस्टन यानि कि नेस्ट कौन से सब्जेट का माडल पर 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 चेह कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं वीडियो के discussion में आप लोगों टेलिग्राम चैनल का लिंक मिलेगा जोईन हो ये मिलते हैं नेस्ट वीडियो में